जब आत्मकारक नवमांच के सात्वे भाव में भवोत्तम बन जाता है तो क्या परिनाम होते हैं? जब आत्मकारक नवमांश चाट के सात्वे भाव में भवोत्तम बन जाता है, तो ये रिष्टों, साजेदारी और विवाह पर गहरा प्रभाव दर्शाता है. आत्मकारक आत्मा की इच्छाओं का प्रतिनिदित्व करता है, और ववोत्तम का अर्थ है कि ग्रह जन्म कुंडली और नवमांश चाट दोनों में एक ही राशी में रहकर अपनी ताकत बनाए रखता है, जिससे उसकी उर्जा बढ़ती है. नवमांश के सात्वे भाव में, जो साजेदारी को नियंत्रित करता है, ये स्थिती बताती है कि आत्मा का विकास रिष्टों से गहराई से जुड़ा हुआ है. व्यक्ति ऐसे साथी को आकर्शित कर सकता है जो उसकी आत्मा के उद्देश्य को पूरा करने में मदद करता है. ये स्थिती जीवन साथी के साथ एक मजबूत, बंधन की ओर ले जा सकती है, जिसे अक्सर भाग्या या कर्म संबंध की भावना से चिनित किया जाता है. हालां की, आत्मकारक के रूप में ग्रह की प्रकृती इस बात को प्रभावित करेगी कि यह कैसे चलता है. यहां एक शुब ग्रह सद्भाव, प्रेम और आध्यात्मिक विकास ला सकता है, जबकि एक अशुब ग्रह ऐसी चुनौतियां पैदा कर सकता है जो अंतता आत्मा के विकास की ओर ले जाती हैं. संक्षेप में, सात्वे घर में आत्मकारक के रूप में भवोत्तम रिष्टों के आध्यात्मिक महत्व को बढ़ाता है, जिससे गहन आनंद और गहरे सबग दोनों मिलते हैं. क्रिपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेट फॉर्म को सब्सक्राइब करें.